बड़ी खबर आपको बता दे कॉलकता से आ रही है, यहाँ पर भी भारी बारिश की विज़े से एरपोर्ट पर पानी भर गया है, यह बड़ी जानकारी आपको बता दे एरपोर्ट की पार्किंग में पानी भर गया है आवजाही में काफी दिक्कत हो रही है साथ ही जहां फ्लाइट्स उनान भरने से पहले खड़ी होती है वहाँ पर भी पानी भर गया है जल भराव की इस्तिती आप देखिए कॉलकता एरपोर्ट की पार्किंग से लेकर रनवे तक आपको सिर्फ और सिर्फ पानी ही नजर आ रहा है ऐसे में बाढ़ और बारिश उसके बाद भूस खलन पहाडों से लेकर प्लेंस तक कुछ ऐसी ही तस्वीरे और ये कॉलकता एर्पोर्ट की तस्वीरे आप देख रहे हैं इस वक्त यहां भी भारी बारिश की विज़े से किस तरह से तबाही मची हुई है पार्किंग एरिया से लेकर आप देखिए रनवे पर इस वक्त जन सहलाब देखने को मिल रहा है और जल सहलाब की विज़े से ही जो तमाम आप देखिए किस तरह से बसे हैं आवाजाही करती है या फिर जो फ्लाइट से वो भी वहां पर ख जानकारी जुटाने की कोशिश में लगे हैं लेकिन इन तस्वीरों को आप देखिए पार्किंग से लेकर रनवे तक बारिश का अट है जगा जगा पर ये पूरी स्तिती और सिर्फ और सिर्फ जल भराव देखने को मिल रहा है तो ऐसे में कॉलकता के लोग जो एरपोर्ट के लिए अगर आपको यातायात करना है तो आप एक बार सून इशित कर लीजिए कि आप जिस फ्लाइट से चाविल कर रहे हैं वो चल रही है या फिर उडान देरी से चल रही है इन सब जानकारी के बीच कॉलकता अएरपोर्ट की ये तस्वीरे आप देखिए बारिश की व परेशन भी हो रही है सुमित क्या अपडेट कॉलकता अएरपोर्ट से तस्वीरे सामने आ रही है जो पैसेंजर्स है क्या उनके लिए कोई संदेश दिया गया है देखिए सुबर से कॉलकता अएरपोर्ट में कल्राइट से जो लगातार बारिश शुरू हो रहा है और जो पानी बढ़ने के कारण एरो प्रीज की छोड़के फ्लाइट में चड़ना उतरने का उतर नहीं जा रहा है इसलिए और जो लोग ऐसी लैडर से जाना जाते थे वह सर्विस करी करें बंद हो चुका है इसलिए सुबर से करीब 10 फ्लाइट हो चुका है अभी तक देले चल र है लेकिन स्लाइट कैंसलेशन का ऐसा या डाइवर्शन का आभी तक कोई इंट्रोमेशन नहीं है टर्मैक में गुटनों तक पानी बढ़ चुका है बहुत बहुत शुक्रिया सुमीत आपका तमाम जानकारी के लिए आप लगतार नजर बनाय रखें जीनिस